आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे LNMU के जो बच्चे हैं BA second semester के, और उनका पेपर साइकोलॉजी था, तो उसके क्वेश्चन पेपर को देखेंगे। ये मेजर पेपर का क्वेश्चन पेपर है जो कि 2023 से 27 वालों का हुआ था 2024 में। उसका क्वेश्चन पेपर आप देख लीजिए कि ऑब्जेक्टिव में क्या क्या क्वेश्चन पूछा गया था। तो देखिए, पहला क्वेश्चन जो ऑब्जेक्टिव में पूछा गया था वो था सामाजिक मनोविज्ञान के संबंध में कौन सा कथन सही है, ये पूछा था। ठीक है, इसका सही उत्तर जो हो जाएगा आप देखिएगा ऑप्शन के हिसाब से, ये उपरोक्त में से सभी हो जाएगा। ठीक है, निम्न में से कौन सा समाज मनोविज्ञान का विषय वस्तु है? तो इसमें नेतृत्व भी होता है, समूह भी होता है, पूर्वाग्रह भी होता है, उपरोक्त सभी हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगला प्रश्न आपके लिए है कि निम्नलिखित में कौन सा समाज मनोविज्ञान की एक विधि है? तो समाज सर्वे भी होता है, निरीक्षण विधि भी होता है, प्रयोग विधि भी होता है, उपरोक्त सभी हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद देखिए, सामाजिक प्रत्यक्षीकरण की प्रक्रिया को संदर्भित करता है खुद को समझना, दूसरों को समझना, या सामाजिक मानदंडों को समझना, या सांस्कृतिक अंतर को समझना। यानी कि सामाजिक प्रत्यक्षीकरण की प्रक्रिया को संदर्भित कौन करता है? तो इसमें अंडरस्टैंडिंग टू अदर होता है। ठीक है, तो इसको भी ध्यान में रखिएगा। अगला क्वेश्चन आप देख लीजिए। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन इम्प्रेशन प्रबंधन निर्धारित करता है? इम्प्रेशन प्रबंधन को निर्धारित करने वाला होता है क्या? यही क्वेश्चन पूछा था, उपरोक्त में से सभी हो जाएगा इसका। ठीक है, निम्न में से कौन सा समूह का एक प्रकार है? समूह का प्रकार होता है प्राथमिक, द्वितीयक, अंतर समूह सब हो जाता है, उपरोक्त में से सभी हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लीजिए, समूह संबद्धता डॉट डॉट प्रभावित होती है, कैसे प्रभावित होती है? यानी कि समूह का संबद्धता कैसे होता है? विश्वास से भी प्रभावित होता है, समानता से, समूह के आकार से भी, सबसे प्रभावित होता है। ठीक है, पूर्वाग्रह को कम किया जा सकता है कैसे? अलग आवास नीति से, या फिर घृणास्पद भाषण को बढ़ावा देकर? बिल्कुल नहीं। संदेह से? बिल्कुल नहीं। अंतर समूह संपर्क से, या फिर अलग आवास नीति से? तो ये सही हो जाएगा, अंतर समूह संपर्क करके आप इसको ये बढ़ावा दे सकते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपको देख लीजिए, आपका क्या है, निम्न में से कौन मनोवृत्ति का घटक है? तो इसमें भावात्मक, व्यवहारात्मक और संज्ञानात्मक तीनों ही घटक होता है मनोवृत्ति का। ठीक है, तो याद रखिएगा। निम्न में से किसने संज्ञानात्मक असंगति सिद्धांत प्रस्तावित किया? इसमें आपको सही उत्तर चुनना था, आप बताइएगा इसका उत्तर क्या है, नहीं है। ठीक है, चलिए आज के लिए इतना ही।